अगर आपको कोई क्रेडिट कार्ड लेना था तो आपको ले लेना चाहिए था, क्योंकि अब शायद आपके लिए थोड़ी सी दिक्कत बढ़ जाए। और अगर पर्सनल लोन लेना था तो वो थोड़े से और महंगे भी हो सकते हैं, क्योंकि आरबीआई ने अपने नॉर्म्स को थोड़ा टाइट कर दिया है। अब जो बैंक है उनको क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करने में और पर्सनल लोन प्रोवाइड करने में थोड़ी ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी, इसलिए आपके लिए वो लेना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। यानी आपके हाउसिंग लोन की तो नहीं, लेकिन अगर आप पर्सनल लोन लेते हो तो वो थोड़ा सा महंगा हो सकता है और क्रेडिट कार्ड लेना भी थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। और इसके अलावा एनबीएफसीज जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके लिए भी दिक्कतें बढ़ रही हैं आरबीआई के इस नए बदलाव के साथ। तो समझते हैं क्या कहानी है और क्यों आरबीआई ये कह रही है कि बैंकों को अपने रिस्क के मामले में थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, रिस्क ज़्यादा ले रहे हैं, थोड़ा पैसा साइड करो और थोड़ा सा पैसा सिक्योर करो, मतलब कुछ पैसे सेव करो, कहीं ऐसा ना हो कि सारे पैसे लोन में ही दे दो और आपका दिवालिया निकल जाए। इसी का ध्यान में रखते हुए, इसी बात को ध्यान में रखते हुए आरबीआई ने कुछ नियम बदले हैं। क्या नियम बदले हैं, कैसे वो आपको इंपैक्ट करता है और कैसे वो अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा है, यानी इकोनॉमी को फायदा पहुंचा सकता है, समझते हैं इस वीडियो में। Welcome to GyanKosh. और पहली चीज, आरबीआई आरबीआई का काम क्या है? आरबीआई का काम है भारत के सभी बैंकों को ऑब्जर्व करना कि वो सही तरीके से काम कर भी रहे हैं या नहीं, क्योंकि हमारा जो पैसा बैंकों में जाता है उसी को वो बाद में लोन के स्वरूप बाकी और संस्थानों को देते हैं, जो उनसे उनको इंटरेस्ट मिलता है वो उनकी कमाई होती है। यानी हमें बैंक जो हम पैसा बैंक में रखते हैं उस पर चार परसेंट इंटरेस्ट देती है या तीन परसेंट, और वो लोन पे जिनको देती है उनको बारह परसेंट या फिर पंद्रह परसेंट या आठ परसेंट इंटरेस्ट पे लोन देती है, और जो इसका डिफरेंस होता है वो इनका होता है फ़ायदा। ठीक है, चार परसेंट हमें दिया, बारह परसेंट उनसे लिया, तो इनका ऑलमोस्ट कितने बच गए, आठ आठ परसेंट जो इनकी इनकम है वो इनका प्रॉफिट रहता है। तो आरबीआई ध्यान रखती है कि जो कंज्यूमर्स है, जो कस्टमर्स है बैंक के, उनका जो पैसा है वो कोई उड़ ना जाए। तो होता यह है कि बैंक जब किसी को लोन देती है तो उसको रिगार्डिंग उन्हें कुछ एसेट्स अपने पास रखने पड़ते हैं। मान लो बैंक ने, बैंक के पास अभी एक लाख रुपए हैं या एक सौ रुपये मान लो, ठीक है, सौ रुपये बैंक के पास है। अब सौ रुपये बैंक में आपने जमा किया और सौ रुपये ही वो लोन में दे देगा, तो भाई कल को आप पैसे मांगने आओगे तो कहाँ से देंगे आपको, वो दे ही नहीं सकते। इसलिए उन्हें ध्यान रखना होता है कि कुछ पैसा वो अपने पास रखें, उसे कहते हैं कैश रिजर्व रेशियो, यानी इतना कैश हमेशा बैंक के पास रहता है। ये एक नियम है जिसके तहत आपकी सेविंग, यानी कल को बैंक आपको जाना पड़े, अचानक सौ लोगों को पैसा लेना पड़े तो बैंक के पास उतना रहे पैसा। लेकिन जब बैंक किसी को लोन देती है तो सरकार ये कहती है कि मान लो आपने सौ रुपये का लोन किसी को दिया है, ये मान के कि इस लोन पे आपको वो आठ परसेंट यानी आठ रुपये का रिटर्न देंगे हर महीने, लेकिन सौ रुपये का लोन देने से पहले कम से कम आप नौ रुपये अपने बैंक में सेफ्टी रख लो कि मान लो सौ सौ रुपये के आपने तीन लोन दे दिए और ये तीनों भाग गए, तो भाई कम से कम आपके पास सत्ताईस रुपए तो होंगे यहाँ, नौ नौ रुपए जो बचा के रखे हैं हर लोन के खिलाफ, इतना रिजर्व रखा हुआ है, यानी इतना बचा के रखा है कि इतने सौ रुपए का लोन दिया, नौ रुपए सेफ्टी के लिए रखा है कि चल भाई सौ रुपये वापस नहीं आए, पचास रुपये ही वापस आए, तो नौ रुपये मेरा कैपिटल तो बचा हुआ है, मैं बर्बाद तो नहीं हो जाऊंगा। तो यानी कितना एसेट है, कितना कैपिटल और कितना रिस्क आप ले रहे हो, उसके बीच में बैलेंस बना के बैंक को रखना पड़ता है। तो लोन असल में दो तरह के होते हैं, एक होता है सिक्योर्ड लोन और एक होता है unsecured लोन। सिक्योर्ड लोन क्या होता है, यानी मान लो आप जा रहे हो किसी कहीं लोन लेने, तो उसके बदले में अगर आप सोना गिरवी रखते हो तो वो सिक्योर लोन हो जाता है। सिक्योर मतलब एक चीज़ आपने कोलेट्रल दी है, कुछ वहां पर रखा है कि भाई ये देखो ये हमारा एक कोलेट्रल है, अगर हमने लोन नहीं चुकाया तो गोल्ड आप रख लेना, हमारा घर आप रख लेना, हमारी गाड़ी आप रख लेना, या हमारा ये बॉन्ड आप रख लेना। इसे कहते हैं सिक्योर्ड लोन्स। और आमतौर पे बैंकों के लिए बहुत अच्छा होता है अगर सिक्योर्ड लोन बढ़ते हैं तो। और किसी भी प्रकार का लोन ना जहां पे कोलेट्रल मिलता है, जहां पे कुछ सिक्योरिटी रहती है, उन्हें कहते हैं सिक्योर लोन्स। यानी मान लो आपके पास बैंक, बैंक में जब आप पैसे लेने जा रहे हो तो आपके पास कुछ गवर्नमेंट के बॉन्ड्स हैं, तो आप वो बॉन्ड देके कहोगे ये बॉन्ड ले लो और हमें पैसे दे दो, तो उन्हें सिक्योरिटी है कि आप भाग भी गए तो ये बॉन्ड तो उनके पास आ जाएगा। लेकिन कुछ होते हैं अनसिक्योर्ड। अनसिक्योर्ड मतलब ये जो इस उम्मीद पे दे जाते हैं कि आपकी साख ऐसी, आपका ऐसा वैल्यू है कि भाई आप पैसे वापस कर दोगे। फॉर एग्जाम्पल कोई सैलरीड एम्प्लॉय है, उसकी तनख्वाह मान लो पचास हज़ार रुपये महीना है, तो बैंक सोचेगा चलो भाई पचास रुपये महीना कमाता है, ये लोन लेने आया तो हमें लोन इसको दे देते हैं, बाद में चुका लेगा। या फिर पचास हज़ार सैलरी आपको क्रेडिट कार्ड दिया, उसकी क्रेडिट लिमिट है आपकी पाँच लाख रुपए या, या डेढ़ लाख रुपए, आपकी तनख्वाह तो पचास हज़ार रुपये है, उसमें आपको तरह तरह के खर्चे भी हैं, उस पर से आपको हर महीने क्रेडिट कार्ड डेढ़ लाख रुपए का एक क्रेडिट दे रही है, लोन दे रही है। मतलब वो सोच रहे हैं कि पचास हज़ार रुपए की सैलरी है, पैसे कुछ बचाते होगा, बाद में बंदा हमें डेढ़ लाख रुपए का लोन जो हमसे लेगा, क्रेडिट जो लेगा वो वापस कर देगा सैलरी आने के बाद। सैलरी से ज़्यादा क्रेडिट आपको दिया जा रहा है, आपकी साख पे दिया जा रहा है, आपके पिछले व्यवहार को देखते हुए जा रहा है, यानी ये अनसिक्योर है। कल को आपका डेढ़ लाख रुपए आप नहीं दे पाए क्रेडिट कार्ड के और आपकी जॉब चलेगी, कहाँ से उठाएंगे पैसे, नहीं ले सकते पैसे, वो कुछ सिक्योर नहीं है, कोई कोलेट्रल नहीं है। तो बैंक लगातार जो अनसिक्योर्ड लोन्स है उनमें उनकी उनमें वो बढ़ोतरी होती जा रही है। अगर हम आरबीआई का देखें ना, जो कंपनी है उनमें अचानक से क्रेडिट कार्ड के बहुत सारे बिल बाकी बच रहे हैं, लोग पे नहीं कर पा रहे, पर्सनल लोन जो लोगों ने लिया है वो भी वापस नहीं दे रहे हैं। और ये संख्या जो बढ़ती जा रही है इसको आप यहाँ से देख सकते हो कि पिछले कुछ सालों में तीस परसेंट की ग्रोथ देखी गई है, क्रेडिट कार्ड का बिल लोग नहीं दे पाए हैं। गवर्नमेंट ने यह भी देखा है कि लगातार एनबीएफसीज को, जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, जैसे रियल एस्टेट कंपनीज हो गई या और कोई इंस्टीट्यूशंस हो गया, इनको लगातार ये लोन देते जा रहे हैं और इनमें से कई डिफॉल्ट रेट भी बढ़ रही है। तो सरकार को ऐसा लगा कि क्रेडिट कार्ड आराम से फोन कर करके है, हाँ भैया आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए ले लो, इसलिए क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड किया जा रहा है जो बैंकों के लिए अच्छा नहीं है। और इसीलिए उन्होंने कहा कि अब बैंकों को ये करना पड़ेगा कि अपना capital adequacy ratio car maintain करना पड़ेगा ज़्यादा। यानी पहले नियम ये था, जैसे अभी भारत में नियम ऐसा है कि नौ परसेंट आपको मेंटेन करना है एडिक्वेसी रेशियो, और अब बोला है कि नॉर्मली ये होता था कि क्रेडिट कार्ड में जब भी लोन दिया जाता था तो आपको कितना देना होता था, सौ परसेंट। यानी अगर आप किसी भी कंपनी को लोन दे रहे हो, किसी भी क्रेडिट कार्ड को अगर लोन दे रहे हो, तो आपको नॉर्मली अगर एक सौ पच्चीस परसेंट आपको सीआर रखना पड़ता था, अब वो बढ़ा के एक सौ पचास कर दिया है।
यानी 125 आपको किसके लिए, क्रेडिट कार्ड के लिए, और 150% एनबीएफसीज के लिए। यानी पहले 9 रुपये अगर आपको रखने होते थे साइड में, अब आपको 11.5 रुपये रखने पड़ेंगे फॉर क्रेडिट कार्ड्स, और मान लो 13 रुपये आपको रखने पड़ गए, पंद्रह तेरह रुपये रखने पड़ गए एनबीएफसीज को। यानी नंबर ऑफ पैसा जो उनको बचा के रखना अपने अकाउंट में वो बढ़ गया। मैं फिर क्लियर करता हूँ, जो 100% यहाँ पे लिखा है ना कि 100% को बढ़ा के क्रेडिट कार्ड के लिए 125% कर दिया रिस्क, और भी एनबीएफसीज को अगर लोन देंगे तो 150%। इसका मतलब ये नहीं कि अगर 100 रुपये लोन दे रहे हो तो आपको 100 रुपये का 100 रुपये एक अपना क्रेडिट में सेविंग भी करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है। 100 रुपये अगर आपने लोन में दिए हैं किसी कंपनी को जो एनबीएफसीज है, इसका मतलब जो नियम है, नियम के हिसाब से कितने रुपए रखने होते हैं, 9 रुपए। तो 9 रुपए 100% मतलब ये 9 रुपए सेव करने पड़ेंगे। अब इसको बढ़ा के अगर 150% कर दिया तो 9 रुपए प्लस 4.5, यानी अब आपको अपने अपने साइड करना पड़ेगा अपने अकाउंट में कितने, 13.5 रुपए साइड करने पड़ेंगे अगर एक भी लोन आप 100 रुपए का किसी एनबीएफसी को देते हो, यानी 9% 100% प्लस 50% यानी 150%। और अगर 100 रुपए आप क्रेडिट कार्ड पे किसी को लोन दे रहे हो तो आपको कितना, 125%, यानी आपको 11.5 रुपए हर 100 रुपए के नोट पे अपना साइड करना पड़ेगा। ये सिस्टम दिया गया। तो होगा ये कि अब जब कंपनी किसी को, बैंक किसी को अगर क्रेडिट प्रोवाइड करेगा क्रेडिट कार्ड, तो उसको क्रेडिट कार्ड की अमाउंट, जैसे मान लो आपको 1 लाख का क्रेडिट कार्ड दिया है, आपने 50,000 का कुछ क्रेडिट लिया, तो बैंक आपसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज कर रहा है क्योंकि उसके पास पैसे कम है देने को। आपको जितना पैसा दिया जा रहा है उसमें से उसी मात्रा में उसको अपने मेंटेन भी करना है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, कि इतना मेरे पास कैपिटल हमेशा रहे ताकि कैपिटल कम ना पड़ जाए। तो पहले अगर आपको वो 1 लाख रुपए देते तो उनको 1 लाख रुपए लोन देने पे आपको कितने रुपए रखने पड़ते, 900 रुपए या 9,000 रुपए। 9% कितना होता है, 9% 1 लाख का, 1 लाख का 9% हुआ 9,000 रुपए। तो 9,000 रुपए उन्हें मान लो साइड करने पड़ते। अब जो है नियम बदल गया है, अब आपको उनको ग्यारह पॉइंट पांच हजार रुपए साइड रखने पड़ेंगे अगर 1 लाख का लोन आपको प्रोवाइड किया तो। इसका मतलब मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, तो एडिक्वेसी रेशियो हो गया, पहले तो भाई 9,000 रुपए देने थे, अब तो 11,500 रुपए साइड हो गए, तो उनके अकाउंट में ज़्यादा पैसे उनको सेव रखने पड़ रहे हैं, इस पर तो कोई इंटरेस्ट भी नहीं मिलेगा। तो इसलिए वो इस इंटरेस्ट की जो उनको कटौती हो रही है, जो 9,000 से बढ़ के आरबीआई के कहने के बाद उनको जो 2,500 रुपये और साइड करने पड़ रहे हैं सेफ्टी के लिए, इसका ब्याज भी तो आपसे वसूलेंगे वो, तो उसका इंटरेस्ट भी आपसे वसूलेंगे, इसलिए और ज़्यादा चीज़ें महंगी होती चली जाएंगी और ज़्यादा दिक्कतें बढ़ेंगी क्रेडिट कार्ड यूजर्स के लिए भी मिलेंगी, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत बढ़ जाएगी। और आरबीआई का ये करना इसलिए है क्योंकि एनबीएफसी और क्रेडिट कार्ड्स पे जो अनसिक्योर्ड लोन है वहां पर बैंक ज़्यादा लोन दे रहे थे। इसमें से कुछ सेक्टर्स को बाहर रखा है, जैसे हाउसिंग लोन अगर आप लेते हैं तो वो बाहर है, व्हीकल लोन अगर आप लेते हैं तो वो बाहर है, गोल्ड लोन अगर लेते हैं तो वो बाहर है, इन पर ये चीज़ें लागू नहीं होंगी।
एनबीएफसीज को 125% से बढ़ा के 150% कर दिया है और क्रेडिट कार्ड को 125% पे ले आई है आरबीआई की नई रूलिंग। लेकिन अगर हाउसिंग लोन ले रहे हो, व्हीकल लोन ले रहे हो, गोल्ड लोन ले रहे हो, तो इस पर ये चीज़ें लागू नहीं होती हैं। तो ये आप इकोनॉमी को सिक्योर करने के लिए, बैंकों को और स्वस्थ बनाने के लिए किया गया, क्योंकि देखा गया इजी क्रेडिट कार्ड की वजह से लोग और लोन लेते थे और चुका नहीं पाते थे। अब जब इतनी बात करी ली है तो एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और आपको बेसिक से लेकर टॉप लेवल तक पूरी तैयारी करनी है तो आपके लिए लाए हम अपने ऑनलाइन बैचेस टाइटन और संकल्प हमारे UPSC Foundation Course twenty two thousand twenty five के लिए, जो केवल उपलब्ध है आपको दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। इस कीमत पर इस क्वालिटी की क्लासेस रेयरली कहीं मिल सकती हैं, जहां आपको हर लेवल पे तैयार किया जाएगा। क्लासेस से लेके प्रॉपर क्या क्या पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है, हर चीज़ की गाइडेंस मिलेगी और आपके कंफर्ट के साथ जहां आप घर में रह के कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है आपके लिए कि ये कोर्स आप जरूर ज्वाइन करें। आपको इसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आपको हमारे कमेंट सेक्शन में पिन मिल जाएगा। और एक बार ट्राई जरूर करें कि इन कोर्सेज में किस हद तक आप इनसे गेन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही हाई क्वालिटी क्लासेस हैं जो आपको उपलब्ध कराई जाएंगी इन कोर्सेज के दौरान। तो ये बात हो गई इस कोचिंग की और इस सुविधा की, इस अवसर की जो आपको दिया गया है PW OnlyIAS की तरफ से। अब बात करते हैं दोबारा कि आरबीआई के नॉर्म्स के बारे में। अब ये नॉर्म्स टाइट होने के बाद क्या होगा, पर्सनल लोन थोड़े महंगे हो जाएंगे, क्रेडिट कार्ड थोड़े महंगे हो जाएंगे, एनबीएफसी के लिए लोन थोड़े महंगे हो जाएंगे। तो इससे नुकसान किसको थोड़ा सा आपको होगा, लेकिन बैंकों की सेहत बहुत सुधरेगी और अर्थव्यवस्था के लिए बहुत अच्छी खबर है ये। आपको क्या लगता है कि भारत में ये करना सही है या गलत? क्या क्रेडिट कार्ड जिस तरह से फोन करके लोगों को तंग करते हैं और किसी को भी क्रेडिट कार्ड देते हैं, उनको कंट्रोल में करने के लिए उठाया गया है सही कदम है या नहीं? मेरे हिसाब से तो बहुत सही कदम है, क्योंकि बैंकों को देखना बहुत ज़रूरी है कि चीज़ें टारगेट के हिसाब से नहीं आगे बढ़ के होती हैं। तो इसीलिए जैसे ही आज मार्केट खुला, सारे बैंक के शेयर धड़ाम हो चुके हैं, जो दिखाता है कि बैंक को लग रहा है कि भाई अब थोड़ा पैसा और साइड करके रखना पड़ेगा। तो ये थोड़ी उनके लिए दुखद खबर है, पर उनकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है और यही काम आरबीआई का है। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching GyanKosh and have a nice day.